हेलो सो टेंडिर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज हम यहां पे बात करेंगे OnePlus 7 के बारे में जी हाँ मैं जानता हूँ OnePlus 7 के अभी लीक्स और रूमर्स निकलना शुरू हो चुके और बहुत सारे लोग वेट कर रहें कि यार यह फोन इस बार जो आएगा वो क्या खास लेके आएगा इसमें कौन सा प्रोसेसर होगा कितने कैमेरे होगे इसके डिजाइन कैसी होगी यह 5G होगा नहीं होगा काफे सारे confusion यहाँ पे हमारे दिलों में दिमाग में घुस चुका है तो मैं आप लोगों यहाँ पे इस वीडियो में उन confusion को जो दूर करने के लिए बैठा हूँ मेरे पास जितने भी leaks और rumors है और जो जो authentic खबर है वो सारे हम इखटा करेगे और उसके पर हम बैठ के चर्चा करेगे और finally conclusion पर आएगे कि OnePlus 7 आप लेको किस तरीके का देखने को मिलने वाला है यहाँ यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को बात कर देता हूँ और वनप्लस के 5G होने की या ना होने की देखें यहाँ पर वनप्लस के CEO PT Loon उन्हें खुद confirmed किया था कि early 2019 के अंदर वह वनप्लस का 5G स्मार्टफोन लांच करेगे उन्हों नहीं यह नहीं कहा था वर्शन लेकिया है जिसमें स्नाप्लेकर 855 और 5G का सपोर्ट मिलें जैसे कि दूसरी कंपनिस कर रही है अपने पुराने फोन्स को अप्ग्रेट कर रही है और 5G का सपोर्ट डिए अगर यहाँ पर लॉजिकली मैं बात करता हूँ तो वनप्लस के अगर हम लॉंच की बात क अगरें जिस टाइम पर वनप्लस अपने फोन्स को लॉंच करता है जहां तक मेरी इंडिया गिंदर बात हुई थी वनप्लस इंडिया से तो उन्हों ने मुझे यहां पर यह बता था कि जुलाई से पहले यहां पर वनप्लस सेवन आपको देखने को नहीं मिलेगा तो यह एक सबूत है यह एक अथन्तिक खबर है कि इससे भी पता चलता है कि वनप्लस सेवन यहां पर जून जुलाई की टैंपर ही देखने को मिलेगा सबसे पहले यहां पर आते हैं स्पेक्स की तरफ से लॉंच और फाइफ जी का जो कन्फूजन था शाहिए अब भी आपको दू 845 था तो आपके दिवाग में यह सवाल होगा कि यह एक फाइफ जी रेडी प्रॉससर है तो वह फाइफ जी का सपोर्ट क्यों नहीं लेकिया आएगा देखिए वनप्लस अगर सेवन आता है और फाइफ जी के साथ में आता है तो वह फोन महंगा भी हो जाएगा क्योंकि 5G यह काफी महंगी है दूसरी बात यह है कि 5G जो नेटवर्क है वह अभी वर्ल्ड में बहुत कम जगाओं पर इस्टेबलिश्ट है जैसे कि US में है, South Korea में, Netherlands में और कुछ ऐसी गिनी चुनी चु कंट्रीस होती है वहाँ पे वो जो प्रॉपर कनेक्शन मिल रहा है तो OnePlus क्या 5G का सपोर्ट आपको नहीं देगा कि आप 5G नेटवर्ट पर कनेक्ट कर रहे है और जैसे कि 5G फोन होते वैसा यूस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि OnePlus को कौश्ट जो अपनी है वो अपनी सही तरीकी से रखनी है इसलिए वो एक स्पेशल वर्शन लाएगा जिनको चाहिए व होगा, OnePlus 7 का स्पेशल वर्जिन हो सकता है जिसमें आपको 5G का सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो यह confusion भी यहाँ पर दूर हो गए होगी, अब बात करते हैं कि OnePlus में आप लोगो कितने cameras जो वो देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पर OnePlus ने अक्सर अपने phones में दो-दो camera इस्तेमाल दीन camera देखने को मिल सकते हैं, जहां तक मुझे इसा लगता है, अब बात करते हैं यहाँ पर इसके design और इसके display की, OnePlus 7 जो आएगा उसमें आपको कैसा design मिलेगा, कैसा उसको जो display होगा, तो देखिए अगर logically में बात करता हो, तो OnePlus 5T था, इसमें आपको 18.9 की जो display मिले थी, OnePlus जो 6 आया था, इसमें आपको notch वाले display थी, OnePlus का जो 60 था, उसमें आपको water drop notch वाले display मिले थी, तो OnePlus का जो 7 आएगा, इसमें यहाँ पे ऐसा बताया जारे कि आप लोगो को बिलकुल भी bezel जो वो देखने को नहीं मिलेगा, एकदम से full view display होगी, जहां पे recently एक picture जो लीक होगे, जहां पे आई थी, आप देखेंगे, आपके सामने, यहां पे यह एक live picture है, और यह एक prototype है, जहां पे आप देखेंगे, left side में से बताया जारे कि OnePlus का 7 है, और right side में उनने OnePlus के 6T के साथ में compare किया है, हाला कि यहां पे उन्होंने इन दोनों फोंस को एक case में जो हाइट करके र अगर आप notice करेंगे तो उनके bezels, उनके जो notch है वो छोटे से छोटे होते जा रहेते, तो यह common sense है कि OnePlus 7 में आप लोगको बिलकुल भी bezels नहीं मिलेगा, अगर bezels नहीं मिलेंगे तो front facing camera यहां पे कहा जाएगा, क्योंकि यहां पे हमें कोई punch hole display जो वो नहीं दिखाए दे रह है, अलाकि इसके सबूत इस picture में भी है, अगर आप देखेंगे तो यहां पर इसके उपर cut out डिक रहा है, यह जो 2 cut out है यह ऐसे ही नहीं है, कुछ ना कुछ reason से आपको यहां पर cut out मिल रहा है, तो पहला circular cut out है वो शायद से जब आप slider mechanism उपर करेंगे, तो उसमें आपको आपको शायद से उसका sensor होगा, जो भी अलग से जो आप फोन पर बात करते, जो proximity sensor है, यह sensor है, और शायद से आपको IR face unlock भी मिलेगा, तो उस तरह की sensor वहां पर हो सकता है, तो यह जो cut out है, यहां पर यह reason से है, कि आप front जब slide उपर करेंगे, तो एक hint दे रहा है, कि आपको य 3300 image की battery थी, OnePlus 6 था, वो भी 3300 के साथ में था, OnePlus 6 था, वो आप लोगो 3700 image की battery के साथ में मिली थी, तो highest possibility कि OnePlus 7 में, शायद से आप लोगो वही same capacity में मिलीगी, थोड़ी सी कम भी हो सकती है, हमें नहीं पता, लेकिन जहां तक हमें से रगता है, 4000 image की battery अगर आपको दे सकता है, तो battery थो अभी तक इसका leak तो निकल के आया ही नी, तो उसके बार में आप लोगो बताने सकता हो, लेकिन highest possibility यह है, कि OnePlus 7 होगा, शायद से आप लोगो 4000 image की battery की साथ में देखने को मिल सकता है, अब यहाँ पे finally बात करते हैं कि OnePlus 7 आएगा, इसकी क्या price होने वाली है, सबसे OnePlus 7 उनके predecessors है, यहाँ पे जो महिंगा होने वाला है, लेकिन अगर यहाँ पे बात करता हूँ कि OnePlus 7 होगा, जहां तक मुझे इसा लगता है, 40,000 रुपे से price होने वाली है, अगर आप देखेंगे गौर करेंगी तो हर साल OnePlus की जो phones आते है, उनके उपर उनकी price 2-3,000 रुपे ब अगर वो शायद से 6-128 से start होगा, और आप लोगो 40,000 रुपी की price देखने को मिलेगी, प्रोसेसर भी अच्का पावफुल होगा, डिजाइन भी थोड़ी से नहीं होगी, कैमरा भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा, तो इन चारी चीज़ों को रखे, OnePlus की price यहाँ पर लॉंच यहाँ पर OnePlus 7 कभी होने वाला है, तो सारी confusion में उम्मीद करता हूँ कि आपकी यहाँ पर दूर कर दिया हो, अगर आपको अच्छा लगा, वीडियो पसंद आए, तो जरू से like करना, मैं ऐसे ही authentic leak और rumors पे based में सारी चीज़ों को एकटा करूँगा, और दूसरे smart phones की बारे भी आपको यहाँ पर बताता होँगा, मिलते हैं आप से like लगाएं एक नए वीडियो के साथ, till the daily day and always keep smiling